हाँ तो फ्रेंड, आज हम लोग आंसर की देखेंगे क्लास ट्वेल्व आर्ट्स का, हिस्ट्री का है ये। तो एमसीक्यू क्वेश्चन का हम लोग आंसर की देखेंगे, आपका कितना सही होता है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो टोटल क्वेश्चन चालीस है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रावी। दूसरा क्वेश्चन है, विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, नवगाथिक शैली। तीसरा क्वेश्चन है, विजयनगर नगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, तेरह सौ छत्तीस ईस्वी। चौथा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष कब लौटे? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी। पांचवा क्वेश्चन है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, कुंडलवन। छठा क्वेश्चन है, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी। इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, विजयनगर साम्राज्य से। सातवां क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आठवां क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है? इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, जनगण मन अधिनायक। नौ नंबर का क्वेश्चन है, आइन ए अकबरी की रचना किसने की? इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अबुल फजल। दस नंबर का क्वेश्चन है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेखों में कितने प्रकार के प्रांतों का उल्लेख है? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पाँच। बारह नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ब्रिटेन। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, फूट डालकर फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अजात शत्रु। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए ओ ह्यूम। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में समाज का स्वरूप क्या था? तो इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मातृसत्तात्मक। सोलह नंबर का क्वेश्चन है, धम्म नीति की शुरुआत किसने की थी? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, अशोक। सत्रह नंबर का गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। अठारह नंबर का क्वेश्चन है, जीतल क्या था? तो जीतल सिक्का था, ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा।
उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई कब हुई थी? इसका ऑप्शन दूसरा पहला सही हो जाएगा, सत्रह सौ संतावन ईस्वी। बीस नंबर का क्वेश्चन है, महाभारत की रचना किसने की? इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, वेद व्यास। इक्कीस नंबर का प्रश्न है, आइन ए अकबरी को कितने भागों में विभाजित किया गया है? इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पाँच। बाईस नंबर का प्रश्न है, विजयनगर की स्थानीय मातृदेवी कौन थी? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पंपा देवी। नेक्स्ट तेईस नंबर का क्वेश्चन देखिए, दामिन ए कोह को कहा जाता है? इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, संथाल परगना क्षेत्र। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है, भारत में प्रचलित सती प्रथा का उल्लेख किस विदेशी यात्री ने किया है? तो इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, फ्रांसवा बर्नियर। पच्चीस नंबर का प्रश्न है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है, फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना कहाँ हुई? तो इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, कलकत्ता। सत्रह नंबर का प्रश्न है, ऑपरेशन पोलो के द्वारा किस देश देशी रियासत को भारतीय संघ का अंग बनाया गया है? इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, हैदराबाद। अट्ठाईस नंबर का प्रश्न है, भारत का अंतिम वायसराय किसे माना जाता है? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लॉर्ड माउंटबेटन। उनतीस नंबर का प्रश्न है, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, महात्मा गांधी। तीस नंबर का प्रश्न है, काला कानून किसे कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, रोलेट रोलेट एक्ट को। इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, पुर्तगाली, जो कि वास्को डी गामा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए बत्तीस क्वेश्चन, मुगलकालीन चित्रकला किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष पर पहुंची? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जहांगीर। तैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, त्रिपिटक साहित्य किस धर्म से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बौद्ध धर्म। चौंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल दरबार में आया था? तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जहांगीर के दरबार में आया था। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी। छत्तीस नंबर का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ था? तो इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मेरठ से आरंभ हुआ था। सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, नयनार संत पूजा करते थे। तो ये ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, शिव के पूजा करते थे।
अड़तीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, दांडी किस राज्य में स्थित है? तो ये ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, गुजरात में स्थित है। उनचालीस नंबर का क्वेश्चन है, जजिया कर किससे लिया जाता था? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, धिम्मियों से। लास्ट प्रश्न है चालीस नंबर का, देखिए, हाथी गुफा अभिलेख किससे संबंधित है? तो इसका ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, खारवेल से संबंधित है। तो आपका कितना सही होता है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।